नमस्कार दोस्तों मैं संतोस कुमार सिना आप सबका स्वागत करता हूँ अपने इस यूटूब चैनल में इसका नाम में स्टॉक लगने अभी मैं बात करूंगा पांच ऐसे पोटेंशियल स्टॉक की जो कि आने वाले ते arrests 2 साल से 3 साल के बीश में हम एक अच्छा return देखने को मिल सकता है उनष च्छोडॉक में और यह जो stocks हैं यह 50 उर्फे से कम किया है मतलब ज्यादा से जैदा हो सकता कि 50台 50 50 पैसे 50 पैसे 50 रुपे 40 पैसे तो मतलब 50 रुपे की आसपास है या उससे कम है मैं ऐसे स्टॉक की आज बात करूंगा जो स्टॉक्स जो है वह अच्छे स्टॉक्स हैं वो grow होने का chance ज्यादा है और यह मेरा जो व्यू है वो कम से कम दो साल का मेरा व्यूओ है उसमें हमें अच्छा रीटन देखने को मिल सकता है तो आई हम स्टाट करते हैं मेरा जो पहला stock है जो recommend stock है यह है है हेसफ के और इस stock को मैने 18 रुपय पर recommend किया था और यह जो स्टॉक है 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 अटेसर स्टॉकल नेटवरर दिया स्टॉल करती है जो टेलीrok फरींग त्यादा इसका ट Chapcom बहुत बड़ी हो गई है कम मतलब उसका जो शेर प्राइस है वह बहुत ज्यादा है प्रोजेक्ट योजना करके दिया है जिसके अंडर इसको हर जगा पर वाइफाई जो है वह इस्टॉल करना है जो भी जो गवर्मेंट के पार्क्स वगरा हो गया जो भी कोई टूरिस प्लेस वगरा हो गया उन सब जगों पर यह करेगी है तो आप देखिए यह पांचीजार जो है वो 23.9 का है तो यह अपने इंडरस्ट्री को जस्टिफाई करती है कंपनी मतलब यह स्टॉक अभी बहुत ज्यादा महंगा नहीं है बुक वहली इसका पंदर रुप्य का है चौदर रुपा नभे पैसा है यह पंदर रुप्य का है तो इससे यह लगवग ढ़ाई ग यह भी एक इसका अच्छा जो है सो आरोई माना जाएगा कंपनी पर जो है वह आट सो एकट करोड़ का है जबकि कंपनी के पास जो रिजर्व है वह 1788 करोड़ का है तो 0.45 का डेप टो इकुटी रेसियो है 42 परसेंट पर मोटर की होल्डिंग है उसमें से 44 परसेंट है और कंपनी के पास जो कैश्फध्लो है वह कैश्फ्ष्श फ्लो इस कंपनी के पास निकेटीव है मागर यह कंपनी jsमें. तो आप देखेंगे कि इसका अगर हम पिछले मार्च क्वार्टर का एक साल का देखें तो पिछले मार्च में इसका जो था मार्च में 180国 को अगया तो operating profit भी इसका बढ़ रहा है अगर हम इसकी अंदर operating profit margin की बात करें तो यह 13 परसंट के आसपास जो है यह अपना operating profit margin maintain करके यह company चल रही है कंपणी का जो EPS है वह भी भी हम बढ़ रहा है अगर हम हम इसका company का flo LN चले तौ मार्च का प्रशिक्त अंबे इसका इसका जून का 16व का 16 पयसे का हुआ सेप्ट मइं 14 से दिसंबर में 14 पैसे का तो अच्छी कंपनी है ये आने वाले टांप में जो है शो है कंपनी ग्रू करेगी कंपनी का जो और दिरे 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 कम होता होल्डिंग पैटन तो मैं आपको बता ही चुका हूं किसमें पर मोटर के पास 42 परसेंट है एक पास सब्सक्राइब के बराबर है और पब्ली के पास यह 55-55 परसेंट की होल्डिंग है तो आप इस पे नजर बनाये रखें यह जो पचास रुपे के अंदर में एक अच्छा श प्रसेंट कर रही है लो उसका इन ह्सकादा कर रहा है करेंट प्राइस अभी स्चांट अच्छा जो है वह वह ब्रो कर रही है इसका इसका पास जो इसकी कर आफ एकश्वилось 435 क्रोडर का है ROC भी इसका 6% है ROE 2% का है और इसके पास जो cash flow है वो 140 euro का है इसके अंदर DIA की holding जो है वो पहने 10% मतलब 9.75% है और FIA की holding इसके अंदर 10.7% है प्रमोटर के पास 58.5% holding है जिसमें के कोई भी share इसका pledge नहीं है तो HBL जो है ये भी अच्छी company है यह देखिए एक साल में जो इसने return दिया है बहुत अच्छा return दिया है इस company ने और जैसा आपको पता है कि आने वाले time में जो है वो electric vehicle जो आने वाली है उसमें जो battery का काफी जारा यूज होगा यह company जो है वो यह battery segment में भी काम करेगी और इसका अगर हम आपको अगर मैं sales दिखाऊं तो अभी इसका sales देखिए यह इसका जून में 120 को लोगा था सेप्टमबर में सब्सक्राइब और दिसंबर में 233 को हुआ दिसंबर में थोड़ा से कम है मगर यह company का जो काम काज है वो बहुत अच्छा चल रहा है company अपने operating profit margin को भी काफी जो है सो मेंटेन करके चल रही है तो यह company जो है मेरा second pick है आप इस company में भी दो साल का नजरिया बना करके इसको भी रख सकते हैं तीसरा जो मेरा पीक है वो भी पावर शेक्टर से है एस्जी वी लिम्टेट यह जो है सो एक तरीके साब इसको बोल सकते हैं गवर्मेंट की और यह आपको विंट पावर में भी है और यह वी पावर में भी है और इसके जो पंद्रह सो मेगावार्ट के प्रोजेक्ट्स है वो आपको जो हाइड्रोपावर का ही माचल में है करती है और solar power का इसने कदम रखा है जो कि 5.6 MW का यह घुजरात में और एक और इसने कदम रखा है खुजरात में वह 50 MW तो यह अच्छी कमपनी सब्सक्राइब बहुत ग्रोग कर रही है और इस कमपनी को प्रभॉट किया है गुवर्मेंट और इसके जो क्लाइंट है वो क्लाइंट यहां से 26 परशंट रेवनु आता है यूपी पावर कउरपयरेशन से 20 परसंट आता है जम्मूर कासमिस 17 परसंट नोपरशंट आता है तो इसके पास क्लाइंट की कमी है यह जो है ऑच्छे हैं कंपनी का भी प्रोस्पेक्ट्स बहुत अच्छा है यह कंपनी आपको मात्र 26 रुपए 80 पैसे पे हैं और यह जो बूग वैलू है इसका यह 31 रुपया 60 पैसा पे तो यह अपने बूग वैलू से भी कम के यह कंपनी अभी अभी अविलेबल है और इसका आरो सी सोलब दसमलों का है डेप्ट 1851 करोड का है जो कि 0.15 इसका डेप्ट इकूटी रेशियो है कैस फ्लो इसके पास जो है वह 445 करोड का है यह 5 की होल्डिंग इसके अदर 2.33 परचेंट है और यह कंपनी का भी फ्यूचर बहुत अच्छा है आप इस कंपनी पे भी अपना जो है वह नजर इसका थोड़ा सा जो है वह सेल्स का डाउन हुआ है लेकिन यह मार्च में उमीद है कि इसका सेल्स जो है वह थोड़ा और आप रहेगा तो दो साल के पॉइंट ऑफ व्यूचर आप देखें तो यह कंपनी भी जो है मेरा थट्ट पीक है अच्छी कंपनी है चौतीं कंपनी करती है तो आने वाले टाइम में एक दो साल के अंदर में बहुत बहुत अच्छा जम्प आपको देखने को मिल सकता है उसके बाद मेरा जो लास्ट जो पीक है वो है हिमाद्री यह बहुत पुरानी कंपनी है और यह बनाती है और यह जो कंपनी है यह लिए प्राइमिली जो है इंगेज्ड है यह कारवन में चैंटल का में और इंडिया की नंबर वन कोल पीस मैं पेंट्राइब मतलब आप देखते हैं जो रोडवगरा बनता है उसके मनुफेक्ट्रर नमबर वन और यह बहुत एडवांस मनुफेक्ट्रर है कारवन मिट्रियल का इंडिया में और यह सबसे बड़ा जो है वो प्लेयर है वो नेप्था लिन एंडिया में तो यह कंपनी जो इसका अब कंपनी बनाती है और जैसा आपको पता है कि वह बैटरी की जरूरत पड़ेगी और वह लिथियुम आयन में से रही ब्याटरी का बनेगी तो यह कंपनी जो है यह लिथियुमायच्पनी का भी आगे चल करें यह कंपनी का प्लान है तो बहुत अची और अक्छे रेट तो आप देखिए कि आसपास ही है जो है सो अविलेबल है आरो सी इसका इसका बारा दर्समलों दो परसंट का है फेस्ट वह रूपया का है रिजर्ब इसके पास 1730 करोल का है डेप्त मातर 596 करोल का है पर मोटर्स की होल्डिंग 45 परसंट की है इसके पास फ्री कैस्ट है वह 35.7 करोल का है तो यह कंपनी भी अभी जो है सो इसके अंदर भी बहुत जल्दी ब्रेक आपको देखने को मिल सकता है अच्छी कंपनी है और इस कंपनी का अगर आप ग्रोथ देखें तो मार्च में इसका 364 करोड का रेवनू था जो थो थोड़ प्रवाज फिर इसने जो है सो अपना पीक पकडा और सेप्टमबर में यह 389 करोड करें बनूं और दिसमर में 400 करोड करें बनूं तो यह कंपनी ग्रोग कर रही है तो मेरा यह पांचमा पीक है यह जो कंपनी है तो मैंने जो पांच आपको बताया दूसरा मैंने सब्सक्राइब बताया तो यह पांचों कंपनी में अपना सारा पैसा लगा दीजे मगर इन पांचों कंपनी को भी आप अपने पॉर्टफोलियो में अड़ कर सकते हैं इसमें से कोई भी कंपनी किसी एक दूसरे से कम नहीं है हाँ ठीक है सबका एक जैसा ग्रोथ नहीं कि चारो पांचों कंपनी जो है वो बहुत अच्छी कंपनी मुझे लगती है और मुझे लगता है कि 50 रुपे के अंदर का अगर हमें स्टॉक लेना है तो हम इन चार पांच कंपनी को अपने पोटफोलियो में रख सकते हैं ऐसा मेरा मानना है बाकि आपको इन पांचों कर लेंगे और यह जस्ट मैंने एक नॉलेज परपस के लिए बनाया कि 50 रुपे से कम के स्टॉक प्राइस में यह पांच स्टॉक जो है वो अच्छे स्टॉक हो सकते हैं बाकि आपको पता है मेरा जो चैनल का इमेल डी है वो है इस्टिकेट.learning.gmail.com आप इस इमेल डी पे म मुझे कम्निकेट कर सकते हैं और मैं कोशिश करूँगा आपके सवालों का जवाब दूँ इसे के साथ मुझे आग्या देजिए जै हिंद जै भारत बंदे मातरम नमस्कार